बरत्मान बारतिय जन्ता पार्टी के सरकार ने एक स्कैम किया है घुटाला किया है एक सेंटर से छे बच्चे पूरे हिंडिया के टॉप रहें एक सेंटर से 1500 से उपर बच्चे को Grace Marks देते हैं जबकि Grace Marks का कोई प्रावदान नहीं है ऐसे Marks देते हैं 718 और 719 जो संभव नहीं है इसलिए संभव नहीं है क्योंकि Neat में यदि आप फ्रशन छोड़ते हैं तो आपको Negative Marks नहीं होगा लेकिन अगर आप गलत आंसर देते हैं तो माइनस वन है तो यदि आपने एक Question गलत किया सही Question का 4 Marks गलत का माइनस वन तो अगर आपने 120 में से 119 सही किया और छोड़ दिया तो आपको मिलता है 716 यदि आपने 119 Question किया और एक गलत था तो आपको मिलता है 4 तो गलत और माइनस वन तो 715 लेकिन इस बार का नीट में 718 719 आ गया है जो Physically Impossible है Mathematically Impossible है ऐसे बच्चे लोग जो Physics और Chemistry में फेल हुए है वो देश के टॉपर बन गए ऐसे बच्चे लोग जो हैं जो अभी वो अलग पांडे जी जो Physics वाला के जो Founder है वो बता रहे थे कि उनके एक बच्चा है जो 530 ले आया है और इस बार 720 हो गया है उसका सरकार तायार नहीं अपनी गलती मानने के लिए और यह स्कैम इसलिए है खेल यही है जमशेपूर के बच्चे लोग के इतना ही समझा पेरेंट गार्डियंस को समझाने के कोशिश करो यह स्कैम क्यों हो रहा है इस देश में 58 580 के उपर जो है सरकारी कॉलेजिस मिल जाते हैं सरकारी कॉलेजिस का फीज जो है साल बर का 20,000 है आप 50 लाग देते हैं क्वेश्चन पेपर के लिए तो आपको सिरफ एक बार का खर्चा 50 लाग है यदि आपका बच्चा को जो है सरकारी कॉलेज नहीं मिलता है तो प्राइवेट मेडिकल कॉलेज में आपका बच्चे का खर्चा डेर क्रोड से डाई क्रोड तक है खेल यह यह तो देश में क्या हुआ कि गाडियन ने समझ लिए कि आप प्राइवेट कॉलेज में तो हम बरवाद हो जाएंगे 40-50 लाग में पेपर खरीद लो और सरकार इसको सुदार ने करके ना तो कोई सुजाव दे रही है हमारा मांग है कि इसको कैंसल करें एक नया सिस्टम लागो कीजिए और बच्चे लोग को बताईएगा कि पूरी पारदाशिता के साथ कि क्या गलतियां हुई है व्यापम हुआ है मैंने पहले भी काता है कोई भी सरकार हो राजस्तान में हो गुजरात में हो और एक चीज़ याद रखिएगा कि बिहार में नीट गोटाला के लोग पकड़े गए गुजरात में नीट गोटाला के लोग पकड़े गए अब सरकार बोले तबी भी स्कैम नहीं है इसका मतलब कि डाला में काला नहीं है पूरी डाल जो है काली हो चुकी है धन्यवाद